दोस्तों, जैसे कि आप वीडियो के अंदर देख सकते हो, अमेरिका ने आज सुबह भी Houthis के ऊपर अटैक किया है। ये न्यूज़ आज सुबह ही आई है और उसके बावजूद भी आप देख सकते हो, सुबह से लेकर अब तक गोल्ड के अंदर कोई भी बड़ी तेज़ी नहीं बनी है। उसी तरह से आप सिल्वर का चार्ट भी देख सकते हो। सिल्वर के अंदर भी ये न्यूज़ आने के बाद से कोई भी बड़ी तेज़ी नहीं है। अमेरिका ने शुक्रवार को भी Houthis के ऊपर अटैक किया था और उसके बाद आपने देखा गोल्ड सिल्वर के अंदर तेज़ी आई थी, लेकिन जब डॉलर इंडेक्स मार्केट बंद होने से पहले ऊपर आया तो ऊपर से गोल्ड सिल्वर के अंदर गिरावट आई। यानी कि ये Houthis और अमेरिका की न्यूज़ आने के बाद भी गोल्ड सिल्वर ऊंचाई पे बंद नहीं हो सके, उल्टा उनके अंदर ऊंचाई से गिरावट ही आई थी। और दोस्तों, आप फिर से एक बार देख सकते हो, कल रविवार को उसी तरह से आज सुबह भी अमेरिका ने Houthis के ऊपर अटैक किया है। उसके बावजूद भी गोल्ड और सिल्वर के अंदर कोई भी बड़ी तेज़ी आज नहीं है। आप सिर्फ इतना सोचो कि मार्केट के अंदर जो बड़ा पैसा है, जिन्हें हम स्मार्ट मनी भी बोलते हैं, क्या उन्हें ये अमेरिका के Houthis अटैक के बारे में पता नहीं होगा क्या? दोस्तों, स्मार्ट मनी को सबसे पहले सब कुछ पता होता है, यानी ये अटैक से पहले भी उन्हें पता होता है कि Houthis के ऊपर अटैक होने वाला है। तो दोस्तों, इसके बावजूद भी गोल्ड सिल्वर की कीमतें ऊपर क्यों नहीं गई? चलो, मैं मानता हूं कि Houthis के ऊपर जो अमेरिका ने अटैक किया, इसके बारे में स्मार्ट मनी यानी कि बड़े पैसे को पता नहीं होगा, लेकिन दोस्तों, ये न्यूज़ शुक्रवार को ही बाहर आ चुकी थी और आज सोमवार है। ये दोनों दिनों में कोई भी बड़ी तेज़ी गोल्ड सिल्वर के अंदर नहीं बनी है। दोस्तों, क्या स्मार्ट मनी ये चाहते हैं कि आप और हम जैसे छोटे इन्वेस्टर गोल्ड सिल्वर को ये न्यूज़ के ऊपर खरीद ले और चलो अब एक साथ गोल्ड सिल्वर की तेज़ी का फायदा उठाए? दोस्तों, स्मार्ट मनी कभी भी नहीं चाहता कि स्मॉल इन्वेस्टर्स यानी कि आप और हम जैसे लोग पैसे बनाए। अगर आप और हम जैसे लोग भी पैसे बनाने लगे तो स्मार्ट मनी किससे पैसा कमाएंगे, मार्केट के अंदर लॉसेस किसको होगा? दोस्तों, ये सोचने वाली बात है और आप भी इसे ज़रूर सोचो। अमेरिका ने ये जो Houthis के ऊपर अटैक किया है, इससे भी बड़ा वॉर रशिया और यूक्रेन के बीच हुआ था। आप ये बात को तो मानोगे ही कि रशिया और यूक्रेन का वॉर अमेरिका और ये Houthis के अटैक से बहुत ही बड़ा था।
दोस्तों, आपने देखा कि 24 फरवरी 2022 को जब यूक्रेन के ऊपर रशिया ने अटैक किया, उसके कुछ दिनों तक सिल्वर के अंदर तेजी बनी थी। लेकिन दोस्तों, क्या ये तेजी टिक पाई? आप देख सकते हो 24 फरवरी 2022 के बाद जो तेजी बनी थी वो सिल्वर ने तुरंत गवा दी और उसके बाद आने वाले महीनों में सिल्वर के अंदर एक बड़ी गिरावट आई। उस तरह से आप गोल्ड का चार्ट भी देख सकते हो। 24 फरवरी 2022 को जिस दिन रशिया ने यूक्रेन के ऊपर अटैक किया, उसके कुछ दिनों तक गोल्ड के अंदर भी तेजी बनी थी, लेकिन ये तेजी को गोल्ड ने तुरंत गवा दिया और फिर आने वाले महीनों में गोल्ड के अंदर एक बहुत ही बड़ी गिरावट आई। तो दोस्तों, आप देख सकते हो कि गोल्ड सिल्वर के अंदर रशिया और यूक्रेन का वॉर जब शुरू हुआ उसके बाद एक बड़ी तेजी बनी, लेकिन ये तेजी को उन्होंने तुरंत गवा दिया और उसके बाद आने वाले महीनों में गोल्ड सिल्वर के अंदर एक बड़ी गिरावट ही आई थी। तो दोस्तों, क्या आप में से कोई हमें बता सकता है कि रशिया और यूक्रेन का वॉर इतना बड़ा होने के बावजूद जिसने पूरा ग्लोबल सिस्टम हिला दिया, गोल्ड सिल्वर के अंदर तेजी क्यों नहीं बनी थी? इससे उल्टा आप देख सकते हो 24 फरवरी 2022 के बाद जब रशिया ने यूक्रेन के ऊपर अटैक किया, डॉलर इंडेक्स के अंदर एक बहुत ही बड़ी तेजी आने वाले महीनों में बनी थी। और इसी समय पर आप देख सकते हो, यानी कि 24 फरवरी 2022 के बाद जब डॉलर इंडेक्स में एक बड़ी तेजी बनी थी, गोल्ड के अंदर 24 फरवरी 2022 के बाद एक बड़ी गिरावट आई थी। उसी तरह से आप सिल्वर का चार्ट भी देख चुके हो। 24 फरवरी 2022 के बाद सिल्वर के अंदर भी एक बड़ी गिरावट आई थी। तो क्या दोस्तों, आप हमें अभी बता सकते हो कि रशिया और यूक्रेन का जो बहुत ही बड़ा वॉर 24 फरवरी 2022 को शुरू हुआ, जिस वजह से पूरे ग्लोबल सिस्टम के ऊपर एक बड़ा इंपैक्ट आया, गोल्ड सिल्वर की कीमतें नीचे क्यों गई? दोस्तों, हमें सामने रीजन दिख रहा है और वो है डॉलर इंडेक्स। आप क्लियरली देख सकते हो 24 फरवरी 2022 के बाद डॉलर इंडेक्स में जो बड़ी तेजी बनी, उसी वजह से गोल्ड सिल्वर के अंदर एक बड़ी गिरावट आने वाले महीनों में आई थी। दोस्तों, अगर आपको लगता है ये कारण नहीं है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हो कि गोल्ड सिल्वर की गिरावट का रशिया और यूक्रेन के वॉर के समय क्या रीज़न था। दोस्तों, उसी तरह से आप देख सकते हो 24 फरवरी 2022 को जब रशिया ने यूक्रेन के ऊपर अटैक किया, वो समय पे अमेरिका के अंदर इंटरेस्ट रेट खड़े थे ज़ीरो परसेंट पे।
और मार्च 2022 में पहली बार इंटरेस्ट रेट को बढ़ाया गया और उसके बाद इंटरेस्ट रेट कंटिन्यूअसली ऊपर ही गए। और दोस्तों, यही दूसरा कारण था जिस वजह से रशिया और यूक्रेन के वॉर के बावजूद गोल्ड सिल्वर के अंदर एक बड़ी गिरावट आई थी। जैसे कि हम आपको हमारे वीडियो से लगातार बताते आ रहे हैं कि डॉलर इंडेक्स के चार घंटे के चार्ट पर और अभी डेली चार्ट के ऊपर भी आप इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर ये बुलिश रिवर्सल पैटर्न को देख सकते हो। दोस्तों, डॉलर इंडेक्स के अंदर अभी भी गिरावट नहीं चालू हुई है और डॉलर इंडेक्स एक रेक्टेंगल पैटर्न के अंदर ही कंसोलिडेट हो रहा है और ये रेक्टेंगल पैटर्न बना है ये हेड एंड शोल्डर पैटर्न के राइट शोल्डर के पास। तो जब तक ये रेक्टेंगल पैटर्न से डॉलर इंडेक्स ब्रेकडाउन नहीं देता है, हमारा नजरिया हम गोल्ड सिल्वर के अंदर तेजी का नहीं करेंगे। अगर डॉलर इंडेक्स ये रेक्टेंगल पैटर्न से ब्रेकआउट देता है तो गोल्ड सिल्वर के लिए वो अच्छी न्यूज़ बिल्कुल भी नहीं होगी। दोस्तों, याद रखें, ये रेक्टेंगल पैटर्न से जब ब्रेकआउट आएगा तो ये इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर से भी ब्रेकआउट आ जाएगा और उसके बाद डॉलर इंडेक्स की कीमतें बहुत ऊपर जा सकती है और वो गोल्ड सिल्वर के लिए अच्छी न्यूज़ तो बिल्कुल भी नहीं होगी। हमने आपको हमारे दो हफ्ते पहले के वीडियो में ये क्लियरली बताया था, ADP non farm employment change का डेटा बहुत ही स्ट्रांग आया है मार्केट के एक्सपेक्टेशन से, तो ये डॉलर इंडेक्स के लिए पॉजिटिव है। उसी तरह से नॉन फार्म पेरोल डेटा भी मार्केट के एक्सपेक्टेशन से बहुत ही स्ट्रांग है, जो डॉलर इंडेक्स के लिए अगेन पॉजिटिव है। इनिशियल जॉबलेस क्लेम्स का डेटा जो पिछले हफ्ते आया है वो भी मार्केट के एक्सपेक्टेशन से बहुत ही अच्छा है, जो डॉलर इंडेक्स के लिए अगेन पॉजिटिव है। और दोस्तों, ये बार अमेरिका के अंदर इन्फ्लेशन एक्सपेक्टेशन से भी बढ़ के आया है, जो अगेन डॉलर इंडेक्स के लिए पॉजिटिव है। हमने आपको हमारे वीडियो से ये लगातार बताया है कि हमारा नज़रिया अभी भी डॉलर इंडेक्स के अंदर तेज़ी का ही है और अगर डॉलर इंडेक्स में तेज़ी बढ़ती है तो वो गोल्ड और सिल्वर के लिए अच्छा संकेत नहीं होगा और गोल्ड सिल्वर के अंदर गिरावट ही आएगी। दोस्तों, हमने आपको डॉलर इंडेक्स का चार्ट पैटर्न दिखाया है। डॉलर इंडेक्स के एक दिन के चार्ट के ऊपर इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर ये बुलिश रिवर्सल पैटर्न बना है। और दोस्तों, सिर्फ चार्ट ही नहीं तो हमने आपको फंडामेंटल कारण भी बताए हैं जिस वजह से हमें डॉलर इंडेक्स के अंदर तेजी दिखती है।
अभी दोस्तों आपको इसे मानना है कि नहीं, ये आप ही डिसाइड करो। अगर डॉलर इंडेक्स ऊपर जाएगा तो वो गोल्ड सिल्वर को नीचे ही लेके जाएगा। अमेरिका और ये Houthis की वॉर की वजह से अगर किसी को गोल्ड सिल्वर के अंदर तेजी करनी है तो दोस्तों हम नज़रिया आपका बिल्कुल भी गलत नहीं बता रहे हैं, लेकिन हम आपको सिर्फ इतना बता रहे हैं कि आप डॉलर इंडेक्स के ब्रेकडाउन का इंतज़ार भी ज़रूर करो, क्योंकि सिर्फ अमेरिका और Houthis वॉर की वजह से गोल्ड सिल्वर के अंदर तेज़ी नहीं बनेगी। डॉलर इंडेक्स का ब्रेकडाउन भी उतना ही ज़रूरी है। हमने आपको वीडियो के अंदर ये क्लियरली बताया है कि अमेरिका और Houthis वॉर से भी बड़ा वॉर हुआ था रशिया और यूक्रेन का, जिसने पूरे ग्लोबल सिस्टम को ही हिला के रख दिया था। उसके बावजूद भी आपने देखा डॉलर इंडेक्स ऊपर जाने के कारण गोल्ड सिल्वर के अंदर रशिया और यूक्रेन के वॉर के बावजूद गिरावट ही आई थी। तो दोस्तों अगर कोई Houthis और अमेरिका के वॉर की वजह से गोल्ड सिल्वर में तेज़ी करना चाहता है तो वो ज़रूर करे, लेकिन मैं सिर्फ इतना बताऊंगा कि आप डॉलर इंडेक्स के ब्रेकडाउन का इंतज़ार भी ज़रूर करें। अगर गलती से डॉलर इंडेक्स ने ब्रेकआउट दे दिया तो गोल्ड सिल्वर के अंदर गिरावट बढ़ेगी और हमारा नज़रिया हमने क्लियरली बताया है कि अब तक गोल्ड सिल्वर में तेज़ी का बिल्कुल भी नहीं है। हमारा नज़रिया गोल्ड सिल्वर के ऊपर क्या है ये अगर आपको जानना है तो हम आपको जो वीडियो हमने सिर्फ मेंबर्स के लिए बनाया है उसका लिंक ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, कमेंट सेक्शन में, उसी तरह से ये वीडियो के अंत में भी दे रहे हैं। लेकिन दोस्तों ये वीडियो मेंबर्स के लिए है, तो अगर आप हमारे चैनल के मेंबर बनते हो तो ही आप ये वीडियो को देख सकोगे। दोस्तों हम आपको क्लियरली कहना चाहते हैं, हम आपको कोई भी फोर्स नहीं कर रहे हैं मेंबर बनने का। हमने हमारा ओवरऑल व्यू गोल्ड सिल्वर के ऊपर अभी भी क्या है ये क्लियरली बता दिया है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों और पहचान वालों के साथ शेयर करना ना भूलें, ताकि ये जानकारी आपके साथ उनको भी पता चल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.